और इधर बता दें आपको, मुख्यमंत्री Yogi Adityanath भी कोरोना को लेकर आज बैठक करने वाले हैं। सुबह 11 बजे ये बैठक होगी। यूपी में भी स्कूल बंद करने के मुद्दे पर हो सकती है चर्चा। यूपी में हलचल कोरोना को लेकर। सुबह 11 बजे मुख्यमंत्री Yogi Adityanath बैठक करेंगे उच्च अधिकारियों के साथ और चर्चा हो सकती है यूपी में भी स्कूल बंद करने को लेकर, क्योंकि दिल्ली में school, college, malls, cinema hall 31 मार्च तक बंद करने के निर्देश सरकार की ओर से आ चुके हैं। कोरोना के प्रभाव को देखते हुए, उसके संक्रमण को देखते हुए यूपी में भी आज अहम बैठक 11 बजे। आकाश शेखर शर्मा हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं इस समय लखनऊ से। आकाश, कोरोना वायरस का संक्रमण का दायरा लगातार बढ़ रहा है और ये बड़ी चिंता है क्योंकि महामारी भी इसे घोषित किया जा चुका है। आज यूपी में अहम बैठक 11 बजे सीएम योगी उच्च अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे।
बिल्कुल पूजा, क्योंकि जिस तरीके से साफ तौर पे जो लगातार हर जगह कोरोना वायरस को लेकर के जो सतर्कता बढ़ती जा रही है, उन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए उत्तर प्रदेश की योगी सरकार आज 11 बजे लोकभवन में बैठक करेगी और इस बैठक में उत्तर प्रदेश के जो स्वास्थ्य विभाग है और अन्य जितने भी विभाग हैं वो सब इस बैठक में हिस्सा लेंगे और उनके साथ में बैठक करके ये रणनीति तय की जाएगी कि उत्तर प्रदेश के लिए क्या-क्या चीजें जो है हितकारी होंगी, खासकर इस कोरोना वायरस को आगे बढ़ने से रोकने के लिए। तो मतलब साफ है कि स्कूलों की छुट्टी जैसी चीजों को लेकर के यहाँ पर जो कोई निर्णय किया जा सकता है। और कहा जाए अगर तो जो कई सिनेमा है, जैसे दिल्ली में सिनेमा घरों को बंद करने का निर्णय लिया गया है, तो उस पर भी चर्चा की जा सकती है। लेकिन सबसे बड़ी बात और अहम बात यह है कि जिस समय ये बैठक होगी उसके बाद ये सारी चीजें सामने आ पाएंगी कि आखिरकार उत्तर प्रदेश सरकार ने जो बैठक की तो उस बैठक में नतीजे क्या आते हैं या क्या निर्णय लिए जाते हैं। पूजा,
इस समय ग्राउंड रिपोर्ट क्या है आकाश? कोरोना से निपटने के लिए यूपी के अस्पतालों में क्या तैयारियां हैं?
देखिए, यूपी के अस्पतालों की अगर बात करें पूजा, तो कहीं ना कहीं जो साफ तौर पे लगातार जो उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री हैं वो सारी चीजों पे नजर बनाए हुए हैं और इस चीजों को देखते हुए जो देखा जाए तो कई वार्ड जो है अलग से तैयार किए गए हैं, जिसमें कि कोरोना वायरस से अगर रिलेटेड कोई भी व्यक्ति अगर उसकी पुष्टि की जाती है तो उसको जो है वहां पर जो है रखा जा सके और उनका इलाज किया जा सके। इसी तरीके के हर जिले में जो है कई वार्ड बनाए गए हैं, कई जो है हॉस्पिटलों को मेंटेन किया गया है, कईयों को जो सुपर अलर्ट किया गया है और सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जितने हैं उनको पूरी तरीके से अगर देखा जाए तो 24 आवर्स लगातार उनको जो है बाकायदे निगरानी में रखा गया है कि किसी भी तरीके की अगर कोई रिपोर्ट सामने आती है तो उन रिपोर्ट्स को देखते हुए जब तक उनकी जांच ना हो जाए या पूरी पुख्ता चीजें ना आ जाए तब तक उनकी एक तरीके से उनको बाकी मरीजों से और बाकी खासतौर से आम जनता से दूर रख करके उनका इलाज किया जा सके।
लोग कितने जागरूक हैं आकाश?
देखिए, जागरूकता की अगर बात करें तो लखनऊ में हाल ही में अभी स्टेडियम में, इकाना स्टेडियम में मैच होने वाला है। वहां पे जो है जिस तरीके से जो है खेल मंत्री के द्वारा दिल्ली में जो है एक पत्र लिखा गया था कि काफी भीड़ भरे इलाकों में जहां एक तरीके से इन सारी चीजों को लेकर के बचत की जानी चाहिए, उन्हीं सारी चीजों को लेकर के जो है अब इकाना स्टेडियम में दर्शकों के लिए किसी भी तरीके की कोई व्यवस्था नहीं हो, ना ही वो मैच देख सकेंगे। मतलब साफ है कि जो भीड़ भरे इलाके हैं, जैसे कि 18 तारीख को जो है मुख्यमंत्री का जो है 3 साल पूरा हो रहा है, उसको लेकर के भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाना था, उसमें भी कहीं ना कहीं जो सूत्र बता रहे हैं कि वो भी अब हल्का कर दिया जाएगा। इन सारी चीजों को देखते हुए मुख्यमंत्री की तरफ से उसमें जो है क्या निर्णय लिए जाते हैं वो आज की बैठक के बाद ही सारी चीजें साफ हो पाएंगी। जी पूजा।
चलिए, शुक्रिया आपका आकाश शेखर शर्मा। इस खबर पर अपडेट आपसे बाद में भी लेंगे, फिलहाल के लिए शुक्रिया।